तो पिछले linux के ट्यूटोरियल्स में मैंने आपको कुछ ये कमांड्स कराई थी आपको, है ना, मतलब कि मैंने कुछ ओवरव्यू दिया था कि कौन सी कमांड क्या काम करती है। देखो तो थोड़ा सा मैं दोबारा से बता देता हूँ कि पीडब्ल्यूडी कमांड मैंने करा दी है। वो क्या बताती है, वो जस्ट आपको ये बताती है कि आप अभी करंटली कौन सी directory में हो। directory का मतलब होता है folder, इसको भूलना मत। ls का मतलब है वो आपकी लिस्ट कर देगी सारी directories और फोल्डर्स की, जिस directory में आप प्रेजेंटली हो उसके अंदर कितने फोल्डर्स और फाइल्स हैं वो सभी हमको लिस्ट कर देगी। क्या कर देगी? लिस्ट कर देगी। ओके, आज हम बात करेंगे ls की। तो ये cd command का मतलब होता है चेंज directory. जब आपको अपनी directory करंटली जिस directory में प्रेजेंट हो वो आपको चेंज करनी हो तो आप cd command का यूज करोगे। ओके, तो ये वही काम करता है जैसे फाइल मैनेजर होता है ना गाइज, जैसे हम फाइल मैनेजर को ओपन करते हैं तो ये हमारा इस directory में लेके आता है। जैसे ऐसे ही जब हम इसको टर्मिनल को ओपन करते हैं तो ये भी इसी directory में ओपन होता है टर्मिनल भी, ठीक है। उसके बाद हम बैक जाए, आगे जाए, पीछे जाए, वो हमारा काम होता है कि कौन सी directory हमको चेंज करनी है। जैसे मैं इसमें आ गया, अब मेरे को डेस्कटॉप पे जाना है तो मैं इस पर क्लिक करके जाता हूँ, स्नैप पे जाना तो इस पर क्लिक करके जाता हूँ, अपने वर्क folder में जाना तो मैं इस पर क्लिक करके जाता हूँ, ठीक है। तो ऐसे ही हम क्लिक करके जाते हैं, वही काम जो है हम इससे करते हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, अभी मैं करंटली डॉक्यूमेंट्स folder के अंदर हूँ। मैं क्या करता हूँ, इसको टर्मिनल को बंद कर देता हूँ और नया टर्मिनल अपना खोल लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है। और इसको मैं काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बड़ा एक बार कर देता हूँ ताकि आपको अच्छे से, एक काम करता हूँ, मैंने इसको प्रेफरेंस में जाके यहाँ से इसको ना बड़ा ही कर देता हूँ, मेरे को बार बार बड़ा छोटा नहीं करना पड़ेगा उसके बाद, है ना। यहाँ पे मैं जो फ़ॉन्ट है अपना, इस फ़ॉन्ट के साइज़ को मैं 20 पिक्सल या 24 पिक्सल को सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये ज़्यादा ही कुछ बड़ा हो गया, कोई दिक्कत की बात नहीं है गाइज, अच्छे से दिखेगा। नहीं यार ये तो बहुत ज़्यादा बड़ा है, मैं एक बार इसको ना 20 कर देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर मैं 20 लिख के सेलेक्ट कर देता हूँ और अब ठीक है ना, अब आपको अच्छे से दिखेगा भी और काम भी होगा। और ये जो हमारा कर्सर है ना डब्बे जैसा, इसको अगर आप चाहो तो आई बीम में भी चेंज कर सकते हो। प्रेफरेंस में जाओ, यहाँ अननेम्ड में जाओ, यहाँ पे जो कर्सर शेप है वो ब्लॉक से आई बीम कर दो, ठीक है। और यहाँ पर आप बंद करोगे तो देखो अब, अब वो ब्लॉक जो शेप था ना डब्बे जैसा वो हट गया अब कर्सर का, अब सिंपल आई बीम है। तो देखो आज हम बात करने वाले हैं ls command के बारे में। ये पूरी वीडियो जो होगी ये पूरी की पूरी ls command पर होगी कि ls command है क्या और कैसे काम करते हैं और किस किस तरीके से हम उसको यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात, ls command मैंने आपको पिछले ट्यूटोरियल में बताया था कि ls command को हम यूज़ करते हैं उस directory के अंदर जितने फोल्डर्स और फाइल्स हैं उनको सभी को देखने के लिए कि कितने फाइल्स और फोल्डर्स हैं और किस किस नाम के हैं। जैसे ही मैं अपनी होम directory में ये ls command को लगाता हूँ तो यहाँ पर देखो जितने इसके अंदर फाइल्स और folder हैं वो यहाँ पर दिख चुके हैं। देखो यहाँ पर साइड बाय साइड मैंने फाइल मैनेजर इसलिए खोल रखा है ताकि आपको GUI तो आती है ही, ठीक है, सिंपल सी बात है, GUI तो आसान है सीखनी। तो जो GUI है उसके साथ साथ आप देखते रहो, हाँ आपको पता चलता रहे हाँ ये, ये सारे फोल्डर्स हैं और ये इसमें दिख रहे हैं ना। अगर मैं डॉक्यूमेंट्स folder में जाऊँ तो हमारे पास ये कुछ folder हैं, first second fourth fifth text T X T files है कुछ, ठीक है। और वर्क folder में जाऊँ तो हमारी ये कुछ फाइल्स हैं यहाँ पर, है ना।
तो ये आप ऐसे चेंज directory करोगे ना, चेंज directory आपको करनी पड़ेगी। लेकिन मैं इस वीडियो के अंदर बिना चेंज directory करे मैं आपको करके दिखाऊंगा कैसे करना है, इस ls command को कैसे यूज़ करना है वो मैं आपको बताऊंगा। देखो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ अभी, देखो ये जो हमारी होम directory इसके अंदर कुछ हिडन फाइल्स भी हैं, इस folder के अंदर ना कुछ हिडन फाइल्स भी हैं। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ और यहाँ शो हिडन फाइल्स करूँ तो देखो कुछ हिडन फाइल्स भी यहाँ पर आ चुकी है। जो भी फोल्डर्स होते हैं जिनके आगे डॉट लगा हो या फिर जो भी फाइल है जिनकी स्टार्टिंग डॉट से हुई हो, वे सारी हिडन फाइल्स और फोल्डर्स माने जाते हैं, ठीक है। किसी भी फाइल और folder का नाम अगर डॉट से स्टार्ट हो, जैसे क्या डॉट कैसे dot config dot G N U P G dot local dot S S H, ठीक है, ये देखो ये सारी डॉट प्रोफाइल डॉट, तो जिन भी फाइल और folder का नाम डॉट से स्टार्ट हो वे सारे हिडन फाइल्स और फोल्डर्स कहे जाते हैं, ठीक है। अगर मैं इनको शो हिडन फाइल से हटा देता हूँ तो मेरे को ये नहीं दिखेंगे। अब मैं यहाँ पर ls करता हूँ तो मेरे को हिडन फाइल्स और फोल्डर्स नहीं दिख रहे हैं। वो भी अगर मेरे को देखने हो तो मैं क्या करूँगा, तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि ls एक command है जो कि ls तो खाली चलाओगे तो सिंपली आपको लिस्ट दे देगी, लेकिन ना उसके साथ आप यहाँ पर ऑप्शंस भी दे सकते हो कि किस टाइप की चीज़ आपको देखनी है, ठीक है। और अगर आपको ये ऑप्शन भी ऑप्शनल है, ऑप्शनल मतलब दो या मत दो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ऐसा नहीं है अगर आपने नहीं दिया तो आपकी command में एरर आ जाएगा, ऐसा नहीं है, ठीक है। और उसके बाद आता है फाइल का एड्रेस, ठीक है, फाइल directory, ठीक है। मतलब अगर आपको पर्टिकुलरली किसी directory की चाहिए तो वो भी आप यहाँ पर दे सकते हो। देखो मैं आपको एग्जांपल के साथ बताऊंगा, अभी मैं ऑप्शन बताता हूँ आपको। एक ऑप्शन है माइनस ए करके, ठीक है, माइनस ए करके है, ls के बाद एक स्पेस दीजिए, उसके बाद माइनस ए लिखिए। माइनस ए का मतलब है, माइनस का मतलब है कि अभी हम यहाँ पर ऑप्शन देने वाले हैं। क्या देने वाले हैं यहाँ पर, इस माइनस का मतलब है कि हम ऑप्शन दे रहे हैं। ऑप्शन क्या दिया मैंने, ए। ए का मतलब है ऑल, जितनी भी फाइल्स हो, चाहे वो हिडन हो चाहे वो कुछ हो, वे सारी मेरे को शो कर दो। क्या कर दो, वे सारी मेरे को शो कर दो। अब मैं यहाँ पर एंटर करता हूँ तो ये देखो ऑल फाइल्स इसने मेरे को शो कर दी। अब ये हिडन हो या फिर हिडन नहीं हो तो इसमें ये नहीं देखेगा, ये अपनी सारी की सारी फाइल्स को देखो इसने मेरे को यहाँ पर शो कर दी है, ठीक है। ये आप समझ गए कि माइनस ए कब काम आता है, जब आपको हिडन फाइल्स और फोल्डर्स भी देखने हो, ठीक है। तो ls के साथ माइनस ए लगाओगे, माइनस का मतलब है ऑप्शन और ए का मतलब है ऑल फाइल्स, ठीक है। और अगर मैं आपको दिखाऊं कि मेरे को अगर जितनी फाइल्स हैं ये मेरे को उनकी लॉन्ग फॉर्मेट में देखनी है, देखो मैं दिखाता हूँ आपको, L S minus L, minus का मतलब ऑप्शन, और ऑप्शन कौन सा लगाया हमने अब की बार एल। एल अगर मैं लिखूंगा तो सारी की सारी फाइल्स और folder मेरे पास लॉन्ग फॉर्मेट में आएंगे। अब लॉन्ग फॉर्मेट का मतलब है, देखो मैं दिखाता हूँ, ये देखो कुछ इस तरीके से आपके ये शो होंगे, ठीक है। और आपको हिडन के साथ देखने तो आप ए भी लगा दीजिए साथ में, तो हिडन के साथ लॉन्ग भी आएंगे, ठीक है। सारी हिडन फाइल्स है ना जो, वे भी इस तरीके से व्यू में आएगी। अब ये देख के आप कंफ्यूज मत होना ये क्या आ गया, ठीक है। ये इनकी डेट और टाइमिंग है कि कब ये folder बने हैं और कब क्या हुआ है इस folder के साथ एडिटिंग वगैरह।
ये इसका साइज़ है यहाँ पर कि कौन सी फाइल कितने साइज़ की है, और यहाँ पर ये यूज़र्स है कि किसने बनाई है, किसने एडिट की है वगैरह, और ये है permissions, ठीक है। ये डी का मतलब है directory, आर का मतलब है रीड, डब्ल्यू का मतलब है राइट, एक्स का मतलब है एग्जीक्यूट, और इस आर का मतलब रीड है, ठीक है। ये आर जहाँ पर भी आर हो वो मतलब रीड है, जहाँ पर एक्स हो वो एग्जीक्यूटेबल फाइल, और डब्ल्यू मतलब राइट, और डी मतलब directory. देखो ये जो third dot T X T ये एक directory नहीं है, तो इसके सामने डी नहीं लिखा आया हुआ है, तो इससे आप समझ जाओगे। तो ये permissions है, ये रीडेबल है, राइटेबल है, एग्जीक्यूटेबल है या, या नहीं है, ठीक है। ये होती है एडमिनिस्ट्रेटिव परमिशन, ये होती है अगर आपने कोई ग्रुप वगैरह बना रखा है तो उसके लिए परमिशन, ये होती है अदर यूज़र के लिए परमिशन, ठीक है। तो ये यूज़र क्या है, ग्रुप क्या है, ये मैं आपको बताऊंगा आने वाली वीडियोस के अंदर, मैं आपको ये सब बताने वाला हूँ। इसकी आप चिंता मत करो कि कैसे यूज़र बनाए नया, कैसे ग्रुप बनाए, वो सब मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। लेकिन अभी आप नॉर्मल पहले हम छोटी-छोटी कमांड सीखते हैं, उसके बाद हम एडवांस लेवल की कमांड्स पर जाएंगे। तो ये हमने कर लिया यहाँ पर, इसका मतलब भी आपको समझ आ गया कि ये जो आप देख के कंफ्यूज हो रहे थे, अब आपको पता है ये permissions हैं, ये यूज़र्स हैं, ये इनका साइज़ है, और ये डेट और टाइम है किस टाइम पर ये बने हैं। अगर आपको लॉन्ग व्यू देखना हो हिडन फाइल्स का, तो आप सिंपल सी बात यहाँ पर लिखिए L S minus A L, ठीक है। तो यहाँ पर ये लॉन्ग व्यू हिडन फाइल्स का भी आ जाएगा। देखिए ये डॉट प्रोफाइल का रखा है, ये इसका रखा है डॉट सूडो एडमिन का, है ना, ये डॉट लोकल का है, dot G N U P G का, ये देखो इन सब का भी आ गया। अब देखो मेरा जो टर्मिनल है वो बहुत भर चुका है, मैं चाहता हूँ इसको थोड़ा सा साफ करना, ठीक है। तो उसके लिए command है क्लियर, एंटर दबा दो। क्लियर का ये जो टर्मिनल अपना ये क्लियर हो जाएगा, बहुत अच्छे से साफ सफाई सुथरा हो जाएगा, झाड़ू पोछा हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है। अब मैं आपको ना ls के बारे में थोड़ा सा और बताने वाला हूँ, ठीक है। अब ls command में और क्या आप कर सकते हो, आप ना सॉर्ट भी कर सकते हो। क्या कर सकते हो आप, सॉर्ट, मतलब कि अगर आपको साइज वाइज सॉर्ट करना है ना, अगर अपनी फाइल्स को साइज वाइज सॉर्ट करना कि किसमें क्या साइज़, किसका क्या साइज़ है, तो आप वो भी कर सकते हो। देखो कैसे, सिंपल सी बात है, आप लिखो L S minus L. L का मतलब है मेरे को लॉन्ग व्यू में दिखाना, वो मैं इसलिए दिखाना चाहता हूँ कि आपको पता लगे हाँ ये साइज वाइज सॉर्ट हो चुकी है या नहीं हुई है। और यहाँ पर मैं लिखता हूँ अगर एस, ठीक है, और एंटर करता हूँ तो यहाँ पर देखो जो बड़ी फाइल्स होगी वो ऊपर आएगी और जो छोटी फाइल्स होगी वो सबसे नीचे आएगी, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर एल नहीं लगाता तो भी हमारा वही आता, तो भी हमारा वही आंसर आता। देखो पहले डेस्कटॉप है तो पहले यहाँ पर भी डेस्कटॉप है, फिर डॉक्यूमेंट्स, फिर डॉक्यूमेंट, डाउनलोड म्यूजिक, ऐसे है one two three four five six seven eight nine ten और इलेवन, ठीक है। तो ये ऐसे काम करता है, ठीक है। तो यहाँ से आप ऐसे सॉर्ट भी कर सकते हो, और भी बहुत तरीके की सॉर्ट्स है, लेकिन मैं आपको ओवरव्यू देता चल रहा हूँ कि कैसे आप ये सारी कमांड्स को यूज कर सकते हो, ठीक है। सॉर्ट्स का तो हमने देख लिया, अभी directory चेंज करनी मान लो आपको नहीं आती है, ठीक है, और मेरे को डॉक्यूमेंट्स के अंदर जो भी फाइल फोल्डर्स हैं वो देखने हैं कि कौन कौन से फाइल प्रेजेंट है। तो मैं अगर यहाँ पे लिखूँ ls और यहाँ पर अगर मैं डायरेक्ट directory दे दूँ कि इस directory की अंदर जो जो फाइल्स फोल्डर्स हैं उनको लिस्ट कर दो, तो वो ये दे देगा। अगर मैं यहाँ पर लिखूँ डॉक्यूमेंट्स, एंटर करूँ तो देखो डॉक्यूमेंट्स के अंदर जितने फाइल और फोल्डर्स हैं इसने हमको दे दिए। देखो आप ऐसे भी कर सकते हो, एस दिया, ये जो माइनस का साइन है इसका मतलब मैं अभी यहाँ पर directory नहीं दे रहा, मैं यहाँ पर ऑप्शंस देने वाला हूँ, ठीक है।
यहाँ पर मैंने एल लगा दिया कि मेरे को लॉन्ग फॉर्मेट में चाहिए और कहाँ के चाहिए, डॉक्यूमेंट्स के चाहिए। एंटर करता हूँ तो देखो डॉक्यूमेंट्स के जो हमारे फाइल फोल्डर्स हैं ये हमारे आ चुके हैं यहाँ पर, देखो जितने भी थे, और लॉन्ग फॉर्मेट में आए। लॉन्ग फॉर्मेट मतलब काफ़ी सारी डिटेल आई है उनके साथ, है कि नहीं। तो आप ऐसे भी यूज़ कर सकते हो। मैंने आपको पहले बताया था कि एल एस कैसे यूज होती है, यहाँ पर आएंगे ऑप्शन और फिर स्पेस देके आपको फाइल directory का नाम लिखना है, और ये दोनों चीज़ ऑप्शनल है, दो या मत दो, ठीक है। देखो मैंने डॉक्यूमेंट्स के चेक कर दिए, अब मेरे को अगर वर्क्स के चेक करने हो तो क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूंगा वर्क नाम का जो folder है एल एस वर्क, तो देखो ये सारी फाइल्स हमारी वर्क folder के अंदर, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर, अगर आपको स्पेसिफिक निकालना हो कि सिर्फ और सिर्फ मेरे को एच टी एम एल फाइल्स दिखाओ या फिर मेरे को पर्टिकुलरली, अ, पाइथन की फाइल दिखाओ, सी एस एस की दिखाओ, टी एक्स टी की दिखाओ, तो वो पर्टिकुलर भी आप ले सकते हो। जैसे कि देखो एल एस वर्क, अब इसके अंदर बहुत सारी फाइल है, लेकिन मेरे को कौन सी देखनी है, मेरे को सिर्फ और सिर्फ देखनी है कौन सी, एच टी एम एल वाली फाइल। तो मैं स्लैश लगाऊंगा और यहाँ पे star dot H T M L लिख दूंगा, मतलब कि स्टार डॉट उसके बाद जो भी आप लिखोगे तो सिर्फ वही फाइल आपको मिलेगी। स्टार का मतलब है नाम कुछ भी हो पर डॉट एच टी एम एल होना चाहिए, समझे। स्टार का मतलब है कि यहाँ पर नाम तो हो कुछ भी पर पीछे डॉट एच टी एम एल होना चाहिए, वे सारी फाइल लिस्ट कर दो। तो इसने बता दी कि भाई इस वर्क folder के अंदर सिर्फ और सिर्फ index dot H T M L ही है, सिर्फ index dot H T M L ही है, ओके। और अगर मेरे को पाइथन की चाहिए तो मैं क्या करूँगा, तो देखो ये आपको नहीं समझ आया, मैंने ना एकदम में कमांड लिख दी यहाँ पर पुरानी, ठीक है। तो अप डाउन एरोज की है, उनसे आप पुरानी कमांड्स पर आ जा सकते हो उनको यूज करके, ठीक है। अप डाउन एरोज की है जो, जो कीबोर्ड में एरो की होती है ना वो। अगर मैं यहाँ पर लिख दूँ सी एस एस, एंटर करता हूँ तो सी एस सिर्फ और सिर्फ सी एस एस वाली फाइल हमारे पास यहाँ पर आ जाएगी। तो ऐसे आप ये भी कर सकते हो कि आपको अगर पर्टिकुलर फाइल देखनी है कि वो है या नहीं है, सी एस एस की कितनी फाइल्स हैं या एच टी एम एल की कितनी फाइल्स और कौन कौन सी, तो आप ऐसे भी सर्च कर सकते हो। और अगर मैं खाली एल एस करूँ तो यहाँ पर ये सारी आ रही हैं इस folder के अंदर, और डायरेक्ट मेरे को देखनी है कि सिर्फ मेरे को टी एक्स टी की जो फाइल है वो दिखाओ। ls करता हूँ, यहाँ पे star dot T X T लिख देता हूँ, एंटर करता हूँ तो देखो सिर्फ टी एक्स टी हमारे पास आ चुकी है। तो ऐसे आप ls को यूज़ कर सकते हो। देखो थोड़ा बहुत आपको समझ आया होगा, जब आप खुद प्रैक्टिस करोगे ना इन पे तब आपको और ज़्यादा समझ आएगा। धीरे धीरे प्रैक्टिस करो, उससे आपका जो लॉजिक है ना वो तगड़ा होएगा। मतलब तगड़ा का मतलब है आपका जो माइंड है वो खुद से सोचने लगेगा कि अच्छा ये ऐसे काम कर रही है, अच्छा ये ऐसे हो रहा है, तो ये आपको खुद से समझ आने लगेगा और आप जो है इसमें ना पावर हो जाओगे, पावरफुल बंदे बन जाओगे, ठीक है। और मैं आपको ना एक और यहाँ पर कभी कमांड बताने वाला हूँ, बहुत अच्छी कमांड है, आप कहोगे यार मज़ा आ गया। किसी भी कमांड का अगर आपको आउटपुट लेना है तो आप कैसे लोगे, आप सिंपल अगर ls लिख रहे हो माइनस एल लिख के तो ये लॉन्ग फॉर्मेट में आ रहा है। अब मान लो आपको जो आउटपुट आया है, ये जो आउटपुट आया है ये आपको कॉपी करना है, तो आप कैसे करोगे, राइट क्लिक करके कॉपी करके जहाँ पर भी करना है वो आप पेस्ट कर लोगे। लेकिन नहीं, इतनी मेहनत अगर आपको नहीं करनी ना तो मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। सिंपल से आप जो भी कमांड लिखनी है ना वो कमांड लिखो, ठीक है, पूरी कमांड लिख दो, उसके बाद ये वाली एरो की लगा दो और उसके बाद उस फाइल का नाम लिख दो जिस फाइल के अंदर आपको ये कन्वर्ट करनी है आउटपुट को, मतलब जिस आउटपुट को आपको जिस फाइल के अंदर रखना है उस फाइल का नाम आप यहाँ पर लिख दो। जैसे कि मैं लिख देता हूँ output dot T X T, okay. ये अब यहाँ पर आप पूरी directory भी दे सकते हो कि किस folder के अंदर जाके किस folder उसके अंदर किस folder के अंदर जाना है, फिर उस फाइल के अंदर आउटपुट देना, जो भी आपको directory देनी है वो आप दे सकते हो। स्लैश लगाओ, जो भी देना हो मतलब कि दे दो, ठीक है। अब मैं एंटर करता हूँ तो देखो यहाँ पर आउटपुट नाम की फाइल्स बन फाइल जो है यहाँ पर बन चुकी है। और ये देखो मैं अगर इसको ओपन करूँ तो हमारा जो पूरा आउटपुट है वो यहाँ पर शो हो गया है। अब देखो मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, यहाँ पे इसको बंद करता हूँ, ओके। अब अगर मेरे को यही फाइल अगर वीडियोस folder के अंदर चाहिए तो मैं कैसे लेके आऊँगा, ठीक है। देखो मैं दिखाता हूँ आपको कैसे, एल एस लिखूंगा, माइनस एल लिखूंगा और आउटपुट में मैं क्या करूँगा, आउटपुट के अंदर मैं यहाँ पर लिखूंगा videos slash output dot T X T, मतलब कि वीडियोस के अंदर अब आउटपुट दे दो। आउटपुट क्या कर दो, वीडियोस folder के अंदर एक आउटपुट नाम की फाइल बनाओ डॉट टी एक्स टी करके, उसके अंदर वो आउटपुट डाल दो। अगर वो फाइल प्रेजेंट है ऑलरेडी तो वो उसके अंदर एडिट कर देगा, अगर नहीं है मतलब ये जो output dot T X T मैंने लिखा है अगर ये वीडियोस folder के अंदर प्रेजेंट है तो ये क्या करेगा, उसके अंदर एडिटिंग कर देगा, ये, ये सारा डेटा जो भी इस command का आउटपुट आएगा वो लिख देगा, और अगर नहीं है तो वो फाइल बना देगा, ठीक है। अब देखो इसके अंदर तो फाइल है नहीं, और अब मैं अगर एंटर करूं, सॉरी मैं यहाँ पर जाऊं और एंटर कर दूं तो देखो इस वीडियोस folder के अंदर अब वो आउटपुट फाइल आ चुकी है। देखो ये सारा डेटा इसके अंदर आ चुका है, है कि नहीं। अब देखो अब अगर ये आउटपुट डेटा मेरे को चेंज करना है, किसमें मेरे को अब चाहिए एल एस तो चाहिए लॉन्ग लिस्ट, लेकिन मेरे को अब ऑल चाहिए, हिडन फाइल्स भी दो। और अब मैं क्या करता हूँ यहाँ पर videos slash output dot T X T enter करता हूँ। तो देखो अब मैं अगर इस आउटपुट फाइल को खोलूँ तो देखो यहाँ पर हमारी जो लिस्ट है वो चेंज हो चुकी है ना, हमारे पास जो डेटा था इस फाइल के अंदर वो चेंज हो चुका है। तो ऐसे आप अपने किसी भी command के आउटपुट को सेव करके रख सकते हैं किसी भी फाइल के अंदर। तो ये गाइज आज की वीडियो में मेरे को ये आपको बताना था कि कैसे आप ये काम करोगे। और एक और मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर अगर मैं ls करूँ तो यहाँ पर देखो बहुत सारी फाइल्स और फोल्डर्स आ रहे हैं, लेकिन अगर आपको सिर्फ और सिर्फ directories देखनी है, सिर्फ और सिर्फ directory देखनी है तो आप क्या command लिखोगे, तो आप लिखोगे एल एस माइनस डी, ठीक है। सॉरी मैंने गलत लिख दिया, एल एस माइनस डी और उसके बाद आपको लिखना है स्टार और स्लैश। ये आप लिखोगे मतलब कि आपने क्या किया, माइनस डी का मतलब है सिर्फ directory दिखाओ, स्टार मतलब नाम कुछ भी हो। तो यहाँ पर इसने सारी directories को हमको यहाँ पर शो कर दिया है। तो ऐसे आप सिर्फ और सिर्फ आपको अगर directories देखनी हो किसी भी folder फाइल्स वगैरह की तो आप ऐसे देख सकते हो। मैं एक बार इसको क्लियर कर दूं। अब मैं आपको एक command बताऊंगा जिससे आप किसी भी command की हेल्प देख सकते हो। हेल्प का मतलब अगर आप ls के बारे में भूल जाओ तो, और अगर आपको ls के बारे में और जानना हो कि ls command और कैसे कैसे काम करती है, तो उसको आप कैसे जानोगे, कैसे पता करोगे? आप गूगल पे सर्च करोगे, इधर उधर जाओगे तो वो तो अच्छी बात है, ठीक है, लेकिन कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं। आप यहाँ पर लिखो मैन, मैन एक command है जो कि आपको इन्फॉर्मेशन देती है दूसरी commands की, ठीक है। मैन के पास स्पेस लिखो और दूसरी command का नाम लिख दो और एंटर कर दो।
तो ये आपको क्या देगी, ये आपको यहाँ पर सारी इन्फॉर्मेशन देगी कि ये किस किस तरीके से यूज़ हो सकती है, कैसे कैसे आप इसको यूज़ कर सकते हो। देखो मैंने बताया था लिस्ट directory कंटेंट्स, ये क्या करती है, लिस्ट करती है directory के कंटेंट को, क्या क्या उसके अंदर भरा हुआ है, ठीक है। और साइनॉप्सिस यहाँ पर दे रखा है कि ls command आपको लिखनी है, उसके बाद स्पेस देना है, उसके बाद यहाँ पर आएंगे ऑप्शंस और फिर आएगी directory वगैरह अगर आपको देनी है तो। देखो यहाँ पर मैंने ये सारी ये माइनस ए आपको मैंने करा दी हैं, ठीक है। और ये देखो ये सारे आप ट्राई कर सकते हो, मेन मेन जो है वो मैंने आपको करा दिए हैं, ठीक है। जैसे मैंने सॉर्टिंग का आपको करा दिया था और काफ़ी सारी चीज़ें मैंने लॉन्ग व्यू का आपको करा दिया था, है ना। देखो ये यूज़ ए लॉन्ग लिस्टिंग फॉर्मेट, ये माइनस एल मैंने आपको करा दिया था। तो ये सारे आप यहाँ पर यूज़ करके देख सकते हो। देखो यहाँ पर अगर आपको वर्ड के थ्रू सॉर्ट करना है तो आप माइनस माइनस सॉर्ट लिख के और इक्वल टू वर्ड लिख दो, तो ये जो हमारी directory में जो लिस्ट आएगी वो वर्ड वाइज सॉर्ट हो के आएगी, ठीक है। तो आप ऐसे भी चेक कर सकते हो, बहुत ईजिली कर सकते हो। देखो ये सारी आप पढ़ लो, और अगर आपको इस पेज से बाहर निकलना है तो आप क्यों दबा दो तो आप वहाँ से बाहर आ जाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप पढ़ लेना किसी भी कमांड के बारे में अगर आपको पढ़ना है तो वो पढ़ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम सीडी कमांड के बारे में जानने वाले हैं। तो गाइज मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए गाइज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो भी linux सीखना चाहता है। हिंदी में बहुत ईजी तरीके से सिखाई जा रही है, तो आप आओ और सीखो, free में सीखो। और इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, बिल्कुल सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें हर ग्रुप में जिसमें भी आप हो। प्लीज़ गाइस शेयर करो क्योंकि अभी सब्सक्राइबर की बहुत ज़रूरत है और जितने ज़्यादा जनों के पास ये जाएगी उतना ज़्यादा अच्छा है। सब free में यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से, वो भी हिंदी में linux सीख पाएंगे। तो गाइस मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर। और जाने से पहले एक क्वेश्चन आपके लिए कि जो मोर का पंख होता है, क्या आपने भी अपने घर में वो लगा रखा है छिपकलियों को भगाने के लिए, हाँ या ना? ये आप रिप्लाई जरूर करना कमेंट में। तो गाइज मिलते हैं आपको फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर। तब तक के लिए guys bye bye, see you in next video.